मित्रो, आपने कई जगह की सेर की होगी. हमारा भारत देश अनेक दर्शन ये स्तलों से सम्रिद्ध है. सभी स्तलों का अपना सौंदर्य और महत्व होता है. गुजरात उन में से एक अनूठा राज्य है. गुजरात का एक विशिष्ट जिला है कच्छ, जो गुजरात का अत्यंत रमणिय प्रदेश है. उसका पौरानिक महत्व भी है. अनेक दर्शन ये स्तलों के वैविध्य के कारण उसे म्यूजियम याने कि संग्रहाले भी कहा जा गुजराता है. तो क्या चलना है? हाँ, तो चलो. हो जाओ तैयार, चलने को कच्छ. मित्रो, देखो, हम यहां कच्छ में प्रवेश कर रहे हैं. कच्छ में प्रवेश करते ही, हमें रेगिस्तान के दो भाग देखने को मिलते हैं. एक छोटा रेगिस्तान और दूसरा रेगिस्तान. इन दोनों में रेगिस्तान जैसा कोई लक्षन नहीं दिखाई देता. रेत कहीं नजर नहीं आती. अतह यह अनूठा रेगिस्तान है. सामकी आली को हम कच्छ का प्रवेश द्वार कह सकते हैं. कच्छ की यात्रा यहीं से आरंब होती है. यहां से उत्तर परश के अउशिशो का अंग है. इस प्राचीन नगरी के दर्शन से ही हम चकित रह जाते हैं. हमें प्राचीनता में आधुनिक्ता के दर्शन होते हैं. यहां से आगे बढ़कर जब हम सामकी आली से पश्चिम की यात्रा करते हैं तो बचाओ नजर आता है. जो बड़ा गा पूर तथा गोपालपूरी उद्योगों के कारण विक्सित हुए दिखाई देते हैं. आधिपूर में गांदी स्मृती तथा पास ही कंडला बंदरगाह का बड़ा महत्व है. कंडला का विकास यहां की प्रजा के लिए महत्वपूर है. मित्रो घूमने का मज़ा आ रहा है है ना? हाँ, तो अब हम जैसे ही कंडला से दक्षिन की ओर आगे बढ़ेंगे जहां भद्रेश्वर अतिप्राचीन जैन यातुरा धाम है. संग मर्मर से बना 2500 वर्ष पुराना जीनाले भूकम में खंडित हुआ, उसके पुनह निर्वान का कार्य जोरों से चल रहा है. इस समद्र के किनारे बंदरगा विक्सित हुआ है. यहां कुछ प्राचीन इमारत है. समुद्र के किनारे तटिय यात्रा करते हुए हम मांडवी पहुँचे. मांडवी अतिस सुन्दर बंदरगा है. बड़ा प्राचीन नगर है. यह शहर राजा के महल, पवन्चक्कियों तथ समुद्र तट के कारण अधिक दर्शनिय बना है. यहां VRTI ग्राम में संस्ता है. बात्तर जिनाले है. पास ही विद्रा गाउं में अंतररांस्रिय अस्पताल है. मांडवी से आगे चलते डुम्रा, कोठिरा, सुधरी और जखो महत्पपुर्ण गाउं है. जैनों का प्राध सील का केंद्र है. यहां वायुसेना का मुख्य अड़ा है. मित्रो, अब देखो, हम नल्या से एक गंटे की यात्रा करने के बाद नारायन सरोवर आपहुँचे हैं. जो अत्ती प्राजीन, पौरानेक, धार्मिक स्थान है. इस स्थान को रामायन काल का माना जाता है. यहां से रावन गुजरा था. यहां पूरे भारत का प्राजीन स्थान माना जाता है. सुर्योद्वय और सुर्यास्त दर्शन यहां का बड़ा आकर्शन है. नारायन सरोवर से आगी की यात्रा में लगपत आता है, जो अती प्राजीन स्थल है. गुरु नानक की चरणरज से किला है. उसके बगल में प्रानन ध्रो खनीज संपत्ती के लिए प्रसिद्ध है. साथ ही विद्युत निर्मान का यह केंद्र है. लगपत से मध्यकच की ओर बढ़ने पर हाजी पीर मुसल्मानों के लिए श्रद्धा का केंद्र आता है. यहां पीर की मजार है. रेगिस्ता करते हुए श्रद्धा भाव से दर्जनार्थ आते हैं. आगे नखत्राना प्राकृतिक नजारों का केंद्र बना है. रास्ते में चक्ष, पुरेश्वर मंदिर, वांधाय जैसे मनोहरी प्राचीन स्थान है. देखो, अब यहां कच्छ का मुख्य केंद्र भुज है. उसे देखते ही उसके वैभव का परिचय होता है. आइना महल, प्राग महल, तावर, स्वामिनारायन मंदिर, हिल गार्डन, हमीरसर तालाब, भुजिया पहाड, लोक संग्रहालय, विश्वव द्यालय आदी के दर्शन करके हम आनंद ले सकते हैं. सन 2001 के भुचाल ने इसे खंड इसे ही हम भुच से उत्तर दिशा की ओर आगे बढ़ते हैं, तो खावडा में काला डुंगर है. पहाड पर चड़कर रेगिस्तान की जहांकी करना एक अनूठा अनुभव है. सरकारी वमस्तानिय जन्ता द्वारा रनुत्सव का आयुजन होता है. देश भर से लोग यहां आते हैं, सफेद रेगिस्तान को देखना एक आनंदाई घटना है. भूज से अंजार भी जाया जाता है. आगे बढ़ते हुए स्रिजन संस्ता में यहां की प्रजा की हस्तिकला का परिचय होता है. जैसल तोरल की स्मृती में मंदिर बना है, जो एतिहासिक स्तान है. यहां स आती है. कहा जाता है, कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा. कच गुजरात का गौरव है. और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनिय एवं आकर्शन का केंद्र है.